हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, मैं अनीता चोहान और आप सबको मेरी नमस्ते, आज हम बनाएंगे नीबू और पुदीने का शर्बत, और मैं दो तरह से बनाऊंगी, एक तो मसाले वाला, सोडे का और एक सिंपल, तो चलिए शुरू करते हैं, अगर आपको मेरी ड नए हैं, वो भी शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले, तो चलिए शुरू करते हैं, चैले हम ये पुदीने के पते जार में डालेंगे, और इसमें निबू गरस डालेंगे, और चीनी भी डालेंगे, चीनी आप अपने स्वात के नुशार ले सकते हैं, जैसा भी आप पीते हैं, कम यह ज़्यादा, अब इसको हम गिराइंड करेंगे, तेखिए, अब हमने गिराइंड कर लिया है, अब हम इसको चानेंगे, अब हम इसको चान लिया, और यह मोटा मोटा बच्चा है, हम इसको फैर देंगे, अब हम सरू करेंगे इसमें, पहला आइस क्यूब डालेंगे, यह हमने आइस क्यूब डाल दिये, अब हम इसमें, पुदीने का दस दालेंगे, एक हम सिम्पल बनाएंगे, यह हम सिम्पल बना रहे हैं, अब हम इसमें समय नमग डालेंगे, आदा चमच, अदा चमच कलन नमग डालेंगे, जीरा पॉडर डालेंगे, पिसाओ जीरा, इसमें भी पिसाओओ जीरा डालेंगे, काला नमक डालेंगे, सफेद नमक, जालेंगे, सोडा डालेंगे, सोड़ा बना रहें और ये सिंपल बना रहें अब इसमें चाट मसाला डालेंगे, आदा चमत चाट मसाला डालेंगे, इसमें भी आदा चमत चाट मसाला डालेंगे लागो लुपी। लागो तोड़ी पुदिन के बदेदे डाले ये पूसे थोड़ा सा सोड़ा नालें तोड़ा पानी हो डालें यह हमारा सोडे वाला त्यार हो गया है यह हमारा सिंपल त्यार हो गया है अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई तो लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें आपके वाए मिलते हैं अगे एक नई वीडियो के साथ